तो अगर आपको अपना HDFC bank का जो Debit card होता है या ATM card होता है जिसे आप अपना मनी विड्रॉल्स करते हैं, आप उसके ज़रिए भी अपना जो Debit card EMI ये फैसिलिटी ले सकते हैं। मतलब ये क्रेडिट कार्ड से नहीं, आप Debit card भी ये फैसिलिटी प्रोवाइड करता है। ये बहुत पहले से HDFC bank और भी कई सारे बैंक हैं जो प्रोवाइड करते हैं। तो जैसे कि आप लोगों ने थंबनेल में और टाइटल में देखा होगा, तो यहाँ पे मैं बेसिकली आपको दो तरीक़ों से दिखाऊंगा कि कैसे आपको जो अपना HDFC bank का EMI eligibility है, आपका मतलब कितना लोन सैंक्शन हुआ है, मतलब कितने तक का आप अपने Debit card से कुछ भी आइटम परचेज़ कर सकते हैं फ्लिपकार्ट से, अमेज़न पे और भी बहुत सारे साइट हैं। तो चलिए यहाँ पे दिखाता हूँ कि कैसे आपको अपना Debit card का EMI eligibility check करना है। तो दोनों प्रोसेस से दिखाऊंगा, एक है जो पहला SMS के ज़रिए, तो उसके ज़रिए भी करके दिखाऊंगा, और एक HDFC bank official site है उसमें भी जाके मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे करते हैं। तो चलिए हम चलते हैं अपने फ़ोन स्क्रीन पे। तो यहाँ पे देखिए हम आ गए अपने फ़ोन स्क्रीन पे। फ़ोन स्क्रीन पे आने के बाद आपको बेसिकली क्या करना है, पहले आपको अपना मैसेज खोल लेना है। तो चलिए यहाँ पे मैं अपना मैसेज खोल लेता हूँ। मैसेज खोलने के बाद आपको क्या करना है, एक मैसेज टाइप करना है। तो मेरे स्क्रीन पे यहाँ पे देखिए नंबर फ्लैश हो रहा है, आपको कुछ इस तरह का यहाँ पे टाइप करना है। तो चलिए यहाँ पे मैं आपको टाइप करके दिखा देता हूँ कि कैसे आपको यहाँ पे टाइप करना है। तो यहाँ पे देखिए आपको देखिए रेसिपेंट में क्या डालना है, मतलब यहाँ पे जो भी आपका कॉन्टैक्ट डिटेल्स है, मतलब किसको आप भेजना चाहते हैं तो वो आप यहाँ पे डाल दें रेसिपेंट में। तो चलिए यहाँ पे मैं नंबर डाल देता हूँ। तो आपको ये नंबर डालना है, मेरे स्क्रीन पे भी फ्लैश हो रहा है, आप जाके चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं 5676712। ये नंबर टाइप करने के बाद आपको देखिए नीचे यहाँ पे मैसेज में यहाँ पे सिंपली टाइप करना है माई HDFC, पूरा कैपिटल लेटर्स में रहना चाहिए, तो आप इस बात का ध्यान रखें, स्मॉल लेटर्स में ना दें। तो यहाँ पे देखिए माई HDFC type करने के बाद आपको जस्ट यहाँ पे सेंड के ऊपर क्लिक करना है। तो एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ, अगर मान लीजिए आपका जो अनलिमिटेड पैक रहता है, मंथली पैक या 3 मंथ का या 4 मंथ का, उस पैक के ज़रिए अगर आप अपना जो मैसेज भेजना चाहें वो भेज नहीं पाएंगे, तो आपको नॉर्मली रिचार्ज कराना पड़ेगा पहले। तो इस पर मैसेज के लिए आपको 3.5 या 4 रुपीज़ कुछ ऐसे चार्ज किया जाता है, तो आप इस बात का ध्यान रखें, पहले रिचार्ज कर लें उसके बाद ही आप अपना मैसेज भेज पाएंगे। तो चलिए यहाँ पे सेंड के ऊपर क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे देखिए सेंड के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको बैक चले जाना है, कुछ मिनट के कुछ सेकंड्स के लिए आपको इंतज़ार करना है। तो आप जैसे ही बैक जाएंगे तो देखिए मेरा यहाँ पे कुछ इस तरह का मैसेज आएगा आपको, you are pre approved for consumer durable 2.4 lakhs, last digit जो Debit card का है 8787 है। और यहाँ पे देखिए टू व्हीलर लोन का जितनी भी एलिजिबिलिटीज़ रहेंगी आपको यहाँ पे पर्टिकुलरली दिखा देगा। तो आपको इस तरीके से देखना है। तो ये पहला मेथड है चेक करने का। तो आप यहाँ से उसके बाद जाके जैसे ही आप अपना Debit card का eligibility check करते हैं उसके बाद जाके आप कहीं पर भी परचेस कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से आपका जो Debit card का EMI eligibility है आपको चेक करना है HDFC bank में। तो अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम है, डाउट हुआ, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मैं बैंकिंग से रिलेटेड वीडियोस, यूट्यूब से रिलेटेड वीडियोस और टेक से रिलेटेड वीडियोस लाते रहता हूँ। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, क्योंकि मैं ऐसे वीडियोस लाते रहता हूँ। तो तब तक के लिए बाय बाय, हम मिलते हैं अपनी अगली।